नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों आज है पाँच तारीख और आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ निकल कर कर आ रही है I R C T C के रिगार्डिंग। मैंने समय समय पर आपको I R C T C की सारी अपडेट्स दी हैं। आज एक अपडेट और निकल कर आ रही है, चलिए देख लेते हैं क्या है वो अपडेट। लेकिन उसके पहले कहना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अभी हम आ चुके हैं अपने ऑफिशियल एक अपडेट निकल कर आ रही है सोर्सेज के थ्रू कि I R C T C के जो रेलवे मिनिस्ट्री है ना, वो एक ऐसा प्लान बनाने की तैयारी कर रहा है कि जिससे मतलब न्यू रेवेन्यू शेयर मॉडल लाने की योजना बना रहा है, जिससे कि जो है माइनॉरिटी शेयर होल्डर को भी लॉस ना हो, उनको भी इंटरेस्ट मिलता रहे, फ़ायदा हो, और जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे है वो भी कोई ना कोई बीच का रास्ता ऐसा निकाला कि उनको भी प्रॉफिट हो और जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर हो उनको भी किसी तरह का लॉस ना हो, उनके पैसे भी सेफ रहें, प्रोटेक्ट रहें। तो उनका कहना क्या है, उनका कहना देखिए क्या है कि वो कह रहे हैं जो हमारी जो कन्वीनियंस फ़ीस लगती थी, अभी जो मैंने अपडेट दी थी आपको कि जो कन्वीनियंस फ़ीस है उसके ऊपर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का ये प्रॉफिट चाह रहे थे। रेलवे मिनिस्ट्री ने एक चीज़ बताई थी, मतलब एक न्यूज़ आई थी कि वो जो भी रेवेन्यू निकलेगा, जिन जो कन्वीनियंस फ़ीस के थ्रू निकलेगा, उसका जो भी प्रॉफिट होगा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मिनिस्ट्री और फिफ्टी परसेंट I R C T C को मिलेगा, जिसके कारण इनके शेयर में तीस परसेंट तक की गिरावट देखने को हम लोगों को मिली थी। ऐसा हालांकि उन्होंने सोचा नहीं था, और जैसे ही वो न्यूज़ देखा कि ऐसा रिएक्शन आ रहा है शेयर होल्डर्स का, तो हुआ क्या कि जो दीपम है, मैंने अपडेट दी थी आपको, फिर भी एक बार रिव्यू कर रहा हूँ ताकि जो नए व्यूवर्स हैं उनको ये नॉलेज मिल जाए, उनको उनको ये जानकारी उन तक पहुँच जाए। तो उन्होंने समझाया कि ऐसे विश्वास उठेगा जो पी एस यू स्टॉक के ऊपर, हालांकि रिटेल इन्वेस्टर का भरोसा काफ़ी कम होता है, लेकिन ये एक मोनोपोली बिजनेस है, तो इसमें काफ़ी अच्छा बाइंग देखने को मिल रही है जो एक शेयर होल्डर हैं रिटेलर, ठीक है। तो उनकी वजह से ये सरकार ने तुरंत फैसला वापस ले लिया। तो उसमें जो चार्जेस क्या लगते थे कि जो आप I S sleepers class समझ लीजिए बुक करते थे, उसमें जो पंद्रह परसेंट चार्ज लगता था कन्वीनियंस फ़ीस का, और जो आप ए सी वाला कराते थे उसमें तीस रुपये लगते थे। तो उनके फैसला लेने के बाद शेयर में वापसी वापस तेज़ी को हमको वापस तेज़ी देखने को हम लोगों को मिली थी। अब वो क्या कर रहे हैं कि उनका कहना क्या है कि अब ऐसी गलती हम कोई नहीं करेंगे कि जिससे इस तरह के लॉस हमको देखने को मिलें। तो अभी ये कोई ऐसा बीच का रास्ता निकाल रहे हैं कि जिससे शेयर होल्डर की जो जो शेयर होल्डर का जो रेवेन्यू वो भी सेफ रहे, और ऐसा कोई प्लान हो कि जिससे रेलवे को भी प्रॉफिट मिलता रहे। अब इनका जो देखिए प्लानिंग क्या थी कि ये क्यों ऐसा मांग रहे थे, कन्वीनियंस फीस सरकार क्यों मांग रही थी, ताकि वो रेलवे को बढ़ावा दे सकें। बस यही एक अपडेट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the ministry will not look to try and reimpose such an agreement any time soon, they have learned from their mistake. यानी कि उन्होंने अपनी गलतियों सीखा है। ऐसा senior official from I R C T C told Money Control. एक सीनियर ऑफिशियल की तरफ से जो है एक न्यूज़ आई है, अभी ऑफिशियली कोई अपडेट नहीं आई है, मनी कंट्रोल के थ्रू ये अपडेट आ रही है सामने, जिन पे जिन पर उनके सीनियर ऑफिशियल ने ये न्यूज़ उनको दी है। तो अब however the official added that that talks are still on with the ministry to come up with the model where the interest of ministry shareholders are protected and I R C T C profit does not take a hit. वही देखिए बात आ रही है कि वो ऐसा कोई बिजनेस मॉडल ला, ला रहे हैं, ऐसी कोई प्लानिंग कर रहे हैं कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर का जो भी प्रोटेक्ट रहे और I R C T C का जो प्रॉफिट है उसमें भी कोई तरह की जो है बाधाएं ना आए, मतलब उनका प्रॉफिट किसी तरह से लॉस ना हो, कम ना हो। मान लो सौ रुपये कमा रहे हैं, सौ रुपये अभी भी कमाए वो, उनका प्रॉफिट जो है सौ रुपये का पचास ना हो जाए। तो ऐसा कोई रास्ता देखिए बीच से निकाला जा रहा है। अब ये रास्ता क्या होगा क्या नहीं, देखना काफ़ी इंटरेस्टेड होगा, इंटरेस्टिंग भी होगा हम लोगों के लिए। तो यह एक तरह की न्यूज़ थी ऑफिशियली, जिसमें आज तीन घंटे पहले ये मनी कंट्रोल पे ये न्यूज़ अपडेट हुई है। चाहो तो आप पूरी न्यूज़ पढ़ सकते हो। Senior official from the ministry confirm this saying they are in discussion with I R C T C, मतलब उनका भी अभी डिस्कशन चल रहा है with I R C T C on one of the biggest source of revenue for the ministry to develop a model where the interest of minority shareholder are protected. I R C T C share sharing its revenue with the ministry will only help the further development of railway. जैसा कि मैंने बताया ना कि आपको जो पैसा क्यों ले रहे थे ये उनसे, कन्वीनियंस फीस कन्वीनियंस फीस जो भी लग रही थी पचास परसेंट क्यों ले रहे थे वो, ताकि वो रेलवे को फर्दर जो है डेवलप कर सकें, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को देश के अंदर। And will let us offer better service to the customer, ताकि वो एक बेहतर सर्विस प्रोवाइड कर सकें किसको, अपने कस्टमर को। अ सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल का ये कहना है। अब he added that it will take some time before a new revenue sharing. कह रहे हैं कि कुछ समय लगेगा अभी इनको इस रेवेन्यू शेयरिंग का जो मॉडल तैयार कर रहे हैं वो उसको रोल्ड आउट करने में थोड़ा समय लगेगा, ऐसा कहना है उनका। Out that the ministry is also looking to invite industry expert to suggest a workable plan. अब उनके जो मिनिस्ट्री के जो एक एक्सपर्ट्स हैं उनको भी इनवाइट करेगी मिनिस्ट्री, ताकि वो एक ऐसा प्लान लाएं जो वो काम कर सके और उसमें शेयर होल्डर्स की को भी प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन दी जा सके और रेलवे को भी इसका बेनिफिट देखने को मिल सके। On October twenty eight Indian Railway Reintroduced its revenue sharing agreement with I R C T C under which the latter was to share income from convenience fees for booking made on its platform it in a fifty fifty ratio। वही बताया जैसे मैंने अभी आपको कि कन्वीनियंस फीस का जो भी कन्वीनियंस फीस ले रहे थे I R C T C पंद्रह रुपये तीस रुपये, तो उसका फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट मिनिस्ट्री को भी चाहिए था, जिसके कारण शेयर में काफ़ी गिरावट आई थी। तो ये एक न्यूज़ निकल कर आ रही है। तो कोई देखिए नया अब एक क्या बीच का बता रहा हूँ कि अब सरकार एक रास्ता बीच का ऐसा निकाल रही है जिससे माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को भी लॉस ना हो और मिनिस्ट्री को भी इसका फ़ायदा मिल सके। तो यह इसका एक सोल्यूशन ये निकाल रही बीच की। तो ये एक काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है शेयर होल्डर्स के लिए I R C T C के हैं और I R C T C के लिए भी। तो अगर आप इसमें होल्डिंग है तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। ये जानना काफ़ी रोचक होगा कि सरकार ऐसा कौन सा प्लान तैयार कर रही है जिससे कि दोनों लोगों को फ़ायदा हो सके। तो यह एक ऑफिशियल अपडेट नहीं थी, एक सोर्स के द्वारा थ्रू ये न्यूज़ आई है सामने। देखते हैं क्या इम्पैक्ट पड़ता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में। लेकिन उसके पहले कहना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कर लें, ताकि इस तरह की आने वाली सारी इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। Thank you very much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।